लिखा है कि पापा तुझे समझना और सब्दों को समझ कर सब्दों में पिरोना मानौ सूरज को दिया दिखाना है और उंगली पकर कर मुझे चलना सिखाना कैसे बताऊं चंद सब्दों में मुझे याद हो पुराना जमाना है एक रोज सामने से आई मुखब देखा देखता रहा नजरे नहीं पेरा मुझे देख लंबे अरसों बाद मुस्कुराई मुखब मुझे देख लंबे अरसों बाद मुस्कुराई मुखब देखा देखता रहा नजरे नहीं फेरा और मुझे घूरता देख थोड़ा सहमाई मुखब देखा देखता रहा नजरे नहीं फेरा और अंतिन दो लाइन से इसको खतम करूंगा कि खामोस देखकर मुझे बगल से गुजर कर गई मुझे खामोस देखकर मुझे मेरे बगल से गुजर कर गई महबद देखा देखता रहा लजने गई अब लिखा है कि आखों को मेरे अब तसली नहीं आराम चाहिए बहुत भटकलिया गैरों के खाबों में अब वापस मुझे मेरी साम चाहिए अब वापस मुझे मेरी साम चाहिए और अगर मांगे कोई दुआओं में मुझे तो बता देना उस सक्स को अब मेरे जिस्म को सिर्फ मेरा नाम चाहिए अब मेरे जिस्म को सिर्फ मेरा नाम चाहिए अब मेरे जिस्म को सिर्फ मेरा नाम च है कि अब तुझे दर्द सुनकर सुना कर सुरू से कि अब तुझे दर्द सुना कर फुद का दिल बहलाओंगा नहीं यह दर्द रुसवाई बेवफाई सब मुझ पे छोड़ दो तेरी गली कभी आउंगा नहीं और हर सबाल की तरह इसका जवाब न पूछना हर बार दिल तूटने की कीमत समझाओंगा नहीं यह अभी युक्रेन वाला जो तबाही हो रहा है उसके लिखाए कि तबाही का मंजर इस तरह चाया है मानो हर सक्स के पीछे मौत मंत रहा है वो साहब हैं सोचते होंगे बच निकलेंगे मौत में यहां सबका मजा कुराया है और जिंदगी बड़ी सस्ती हो गई है यहां पर सब मौम आया है यहां पर तब नो माया है एक ताजीर का अर्थ होता है वैपारी तो इसके बाद एक और सुनाओंगा खतम करूंगा कि लिखा है कि तेरे बाजार का ताजीर अच्छा है क्या तेरे बाजार का ताजीर अच्छा है क्या सौधा लगाने में पक्का है क्या सौधा लगाने में पक्का है क्या पूछने की वज़ा मत पूछ पूछने की वज़ा मत पूछ एक बेवफा जा रही है इसक का सौधा करने बस इतना बता तेरे बाजार में इसक की कीमत अभी भी सस्ता है क्या तो इतना बता है कि तेरे बाजार में इसकी कीमत अभी भी सस्ता है क्या और अगर नहीं तो तेरे ताजीर को बॉल कीमत घठा दे आ रहा हूं मैं, आ रहा हूं मैं देखना है मुझे भिक्ता हुआ इसक दिखने में भी अच्छा है बेक्ना मुड़े डिक्ताव वा इसकी डिकलेमे यचाइ